कहते हैं इंसान अपने इतिहास से सीखता है। जहां 2020 दस्तक दे चुका है, अब समय है 2019 की बातों को याद करने का, जिनसे हम बहुत कुछ सीखते हैं। नमस्कार, मैं हूं अश्विनी वानखेड़े और आप देख रहे हैं न्यूज डॉट कॉम। आज मैं आपको बताऊंगी पंजाब की वो बड़ी खबरें जिसने पंजाब को हंसाया भी तो वहीं रुलाया भी। सबसे पहले बात करते हैं करतारपुर कॉरिडोर की। साल 2019 पंजाब और पंजाबियों के लिए यादगार रहेगा, क्योंकि एक तरफ जहां इस साल करतारपुर कॉरिडोर का सपना पूरा हुआ, वहीं मासूम फतेहवीर के साथ हुए हादसे ने झकझोर कर रख दिया। इस साल सिखों के देश के विभाजन के समय से चली आ रही मांग पूरी हुई है, संगतों की अरदास रंग लाई है और पाकिस्तान स्थित गुरद्वारा श्री करतारपुर साहिब के दर्शन का सपना साकार हुआ है। गुरु नानक देव जी ने अपने जीवन के आखिरी 18 साल यहाँ बिताए थे और प्रमुख संदेश दिए थे। आखिरकार ये सपना पूरा हुआ और दुनिया भर के सिखों ने गुरु नानक देव जी का 550वां प्रकाश पर्व मनाया। इस संजीदा मसले पर भी आशंकाओं और सियासत का साया रहा, लेकिन भारत और पाकिस्तान के अधिकारियों के बीच बैठकों के कई दौर के बाद सहमति बनी और बहरहाल पाकिस्तान ने फीस के रुपए में 20 डॉलर प्रति यात्री वसूलने की ना तो शर्त छोड़ी और ना ही बिना पासपोर्ट दर्शन करवाने के लिए तैयार हुआ। और आखिर में अक्टूबर के अंत में भारत और पाकिस्तान ने डेरा बाबा नानक में अंतर्राष्ट्रीय सीमा की जीरो पॉइंट पर कॉरिडोर बनाने के समझौते पर दस्तखत किए, जो कि पाकिस्तान के नारोवाल जिले में स्थित गुरुद्वारा करतारपुर साहिब से भारत के डेरा बाबा नानक गुरुद्वारा साहिब तक बनाया गया। नंबर दो, कॉरिडोर पर राजनीति और बयानबाजी भी खूब हुई। kartarpur corridor प्रोजेक्ट को लेकर कांग्रेसियों और अकालियों के बीच राजनीति और बयानबाजी आखिरी दिन तक चलती रही और ऐन मौके पर सीएम कैप्टन amarinder singh ने ऐलान किया कि करतारपुर साहिब जाने वाले पहले जत्थे की अगुवाई वह करेंगे और केंद्रीय मंत्री harsimrat kaur badal ने बयान दिया कि उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू इसकी अगुवाई करेंगे। इन सभी के बीच पीएम नरेंद्र मोदी ने नवंबर में kartarpur corridor देश को समर्पित कर दिया और सीएम की अगुवाई में पहले जत्थे का स्वागत पाक पीएम imran khan ने किया। जत्थे में akali dal का शीर्ष नेतृत्व भी शामिल था। हालांकि करतारपुर साहिब जाने वाली संगत की संख्या उम्मीद से काफी कम रही, जिसके लिए पासपोर्ट और 20 डॉलर फीस को जिम्मेदार माना गया। नंबर तीन, 550वां प्रकाश पर्व धूमधाम से मनाया गया। इस साल श्री गुरु नानक देव जी के 550वें प्रकाश पर्व को लेकर भी संगत में खासा उत्साह रहा। 12 नवंबर को सुल्तानपुर लोधी में लाखों की तादाद में संगत उमड़ी, जहां गुरु ने जीवन के 14 साल बिताए थे और यहां भी सियासत हावी रही। पंजाब सरकार और शिरोमणि गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी ने अलग-अलग कार्यक्रम आयोजित किए। इस महत्वपूर्ण मौके पर राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद पत्नी सहित गुरुद्वारा साहिब में नतमस्तक हुए और वे दोनों समागम में भी गए। इतनी ज्यादा संगत के बावजूद सफलतापूर्वक समागम कराने के लिए पुख्ता इंतजाम की लोगों ने सराहना की।
नंबर चार, बटाला फैक्ट्री के ब्लास्ट में 20 लोगों की मौत। बटाला में रिहायशी इलाकों में चल रही एक पटाखा फैक्ट्री में ब्लास्ट हुआ था, जिसमें कि 20 लोगों की मौत हो गई थी और कई लोग जख्मी हो गए थे। इस हादसे ने पूरे पंजाब को हिलाकर रख दिया था। नंबर पांच, कैप्टन और सिद्धू के बीच तल्खी रही चर्चा का विषय। इसी साल कैप्टन amarinder singh और navjot singh siddhu के बीच तल्खी चर्चा का विषय रहा। दोनों के संबंध वैसे तो काफी सामान्य थे, पर लोकसभा चुनाव में बात काफी बढ़ गई थी। सिद्धू ने भटिंडा में रैली के दौरान कैप्टन पर गंभीर आरोप लगाए थे। सिद्धू ने कहा था कि वह अकालियों के साथ फ्रेंडली मैच खेल रहे हैं। भटिंडा से कांग्रेस उम्मीदवार amarinder singh राजा वडिंग हार गए और कैप्टन ने प्रतिक्रिया दी कि सिद्धू के सार्वजनिक बयान का पार्टी को नुकसान हुआ। मतदान से ऐन पहले सार्वजनिक तौर पर ऐसी बात नहीं करनी चाहिए थी। और इसके कुछ दिन पहले ही सिद्धू की पत्नी डॉक्टर नवजोत कौर ने कहा कि कैप्टन की वजह से उन्हें चंडीगढ़ से लोकसभा टिकट नहीं मिला। और इस पर कैप्टन ने कहा कि चंडीगढ़ के लिए ना तो पार्टी में उनकी राय के कोई मायने थे और ना ही उन्होंने ऐसी कोई राय दी। फिर भी अगर उनसे पूछा जाएगा तो पवन बंसल बेहतर कैंडिडेट हैं। नवजोत कौर को भटिंडा से लड़ने के लिए कहा गया था, पर उन्होंने मना कर दिया। कांग्रेस की हार के बाद राहुल गांधी ने इस्तीफा दे दिया और सिद्धू भी कमजोर पड़ गए। और इसी बीच कैप्टन ने चुनाव की समीक्षा की और कहा कि सिद्धू के स्थानीय निकाय विभाग द्वारा काम न करने से पार्टी शहरों से हारी है। फिर उन्होंने सिद्धू का विभाग वापस लेकर ब्रह्मा मोहिंद्रा को दे दिया और सिद्धू को बिजली और नवीनीकरण योग्य ऊर्जा विभाग दे दिया। 14 जुलाई को भी सिद्धू ने कैबिनेट से इस्तीफा दे दिया और कई दिन सार्वजनिक जीवन से दूर रहने के बाद सिद्धू ने अमृतसर में लोगों से मिलना शुरू किया, पर यह कुछ दिन चला। आपको बता दें कि वह विधानसभा के विशेष सत्र में भी नहीं पहुंचे थे। तो देखा आपने 2019 में पंजाब के राजनीतिक गलियारों में क्या कुछ नहीं हुआ। वेल, इसी तरह के स्पेशल प्रोग्राम्स देखने के लिए देखते रहिए न्यूज डॉट कॉम और पूरी न्यूज टीम की तरफ से आप सभी को happy new year.